Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। झारखंड से कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय से शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी हुए हैं। इसमें salary plus free residence plus free meals available कराए जाते हैं। एग्जामिनेशन होगा नहीं, इंटरव्यू होगी नहीं, सिर्फ आपको अप्लाई कर देना है। लास्ट डेट तक पहुंच जाना चाहिए। एप्लीकेशन सही सही जो भी चीज़ें अटैच करके भेजनी है वो सारी चीज़ें प्रॉपरली अटैच करके आप दिए गए एड्रेस पर भेज दें। अगर मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आपको सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक काम रहेगा और ज्वाइनिंग आपको मिल जाती है। जॉब सिक्योरिटी बेटर रहती है। साल भर का कॉन्ट्रैक्ट रहता है, लेकिन इस कॉन्ट्रैक्ट को वो हर साल रिन्यू कर देते हैं। परमानेंट वैकेंसीज इसलिए नहीं लाते हैं क्योंकि फिर परमानेंट वैकेंसीज लाएंगे तो पे स्केल वगैरह देनी पड़ेगी, तो इसलिए परमानेंट वैकेंसीज नहीं लाते हैं। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट वाले को हर साल बढ़ाते हैं और तीन साल के बाद झारखंड में जो है ना सैलरी को हाफ से फिफ्टी परसेंट बढ़ा दिया जाता है। अप्लाई फ्रॉम ऑल स्टेट, इस बार पहले जो वैकेंसीज आती थी उसमें बाहर के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाते थे, बट इस बार रूल चेंज कर दिया है, बाहर के भी कैंडिडेट जो है वो अप्लाई कर सकेंगे। बाहरी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए क्या कंडीशन रहेगा ये सारी चीज़ें हम समझते हैं। सब्जेक्ट क्या है, पोस्ट क्या है, क्वालिफिकेशन, बाहरी राज्य के कैंडिडेट कैसे अप्लाई कर पाएंगे, अलाउड तो है, और किस पते पे लास्ट डेट, ये सारी इन्फॉर्मेशन आगे आपको वीडियो में प्रोवाइड की जाएगी। एंड तक वीडियो आप चेक करें अगर आपका सब्जेक्ट आपको मिल रहा है तो। दो स्कूल से पहले पहला दो स्कूल नहीं एक्चुअली ट्वेल्व स्कूल्स है, तो देख लेते हैं। दो अलग अलग इसमें दिया हुआ है कॉलम, इसमें टेबल में बना के। सिक्स टू एट तक की पढ़ाई होती है। आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर जो बच्चियाँ हैं उनको पढ़ाया जाता है, जो रिमोट एरियाज में रहते हैं, माइनॉरिटी एस सी एस टी या माइनॉरिटी गर्ल्स हैं, जहाँ तक पढ़ाई नहीं पहुँच पाती है वैसे एरियाज से बच्चों को लाया जाता है और यहाँ पर सारी सुविधा दी जाती है। फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन है, फ्री ऑफ कॉस्ट मील्स, रहना, खाना, कपड़े, बुक्स सब कुछ प्रोवाइड करके उनको शिक्षित किया जा रहा है सो that वो मेन स्ट्रीम से जुड़ सकें। तो इसलिए क्योंकि सभी गर्ल्स ही होते हैं वहाँ पे, हंड्रेड परसेंट जो स्टूडेंट्स हैं वो सभी के सभी बच्चियाँ जो है, इसलिए फीमेल कैंडिडेट्स को ही सिर्फ मौका दिया जाता है अप्लाई करने का। पहले एक रूल था कि हाँ जो पार्ट टाइम teachers हैं उनके लिए मेल कैंडिडेट, पुरुष अभ्यर्थी अप्लाई कर पाएंगे, बट अभी वो चीज़ ख़त्म हो गई है, सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाते हैं। तो हिंदी इंग्लिश के लिए है, मैथमेटिक्स के लिए अनरिजर्व है तो सभी अप्लाई कर सकते हैं। साइंस मतलब बाहरी राज्य के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। साइंस एंड सोशल साइंस के लिए वैकेंसी ये एक जगह से, और एक और टेबल है, एक और टेबल है, इसमें तीन टेबल है एक्चुअली। और यहाँ पर कुछ वैकेंसीज दिखाई दे रही हैं।
फिर है हिंदी इंग्लिश के लिए फोर वैकेंसीज हैं तो S C S T E W S and unreserved में एक एक। मैथमेटिक्स के लिए टू वैकेंसीज है, यहाँ पे यू आर के लिए सीट नहीं है। साइंस के लिए वन वैकेंसी है, यहाँ पे यू आर के लिए सीट नहीं है। सोशल साइंस में भी थ्री वैकेंसीज है, लेकिन यू आर के लिए नहीं है, मतलब जनरल के लिए सीट नहीं है। तो जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो ऊपर वाला जो है ना यू आर में सारी सीट है, इसमें अप्लाई कर सकेंगे। पलामू से आया हुआ है, पलामू डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में, तो आप सभी जानते होंगे झारखंड शिक्षा परियोजना पलामू, पलामू से वैकेंसीज आई हुई हैं। अब इसमें एक चीज़ मैं आपको बताऊं, अभी तक जो झारखंड में वैकेंसीज आ रही थी तो हाईकोर्ट में या मामला गया या कोर्ट में मामला गया कि उन्होंने कहा कि जे टेट केवल झारखंड टेट जिनके पास है वही अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन फिर हाईकोर्ट में मैटर गया कि झारखंड टेट तो हुआ ही नहीं है कई सालों से, तो फिर सभी कैसे अप्लाई कर पाएंगे, तो उन्होंने रूल चेंज कर दिया। अब जो रूल कर दिया है कि सीटेट है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, झारखंड टेट तो हुआ ही नहीं कई सालों से, तो झारखंड टेट है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, सीटेट है तो भी अप्लाई कर, और साथ ही साथ सीटेट अगर नहीं है तो नेबरिंग जो स्टेट है, नेबरिंग स्टेट का भी टेट है, जो पड़ोसी राज्य है उनका भी अगर आपने टेट उत्तीर्ण किया हुआ है तो पड़ोसी राज्य में वेस्ट बंगाल टेट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, UP टेट है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, छत्तीसगढ़ टेट है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बिहार टेट है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, तो उड़ीसा टेट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मतलब जो नेबरिंग स्टेट है, पड़ोसी राज्य है, उनका भी टेट आपने पास किया हुआ है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा नियम आ गया। हालांकि फिर उन्होंने कंडीशन लगाया है कि तीन साल के अंदर अगर जेटेट हो जाता है झारखंड टेट तो आपको वो एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ेगा, तीन महीने आपको पढ़ने का भी समय दिया जाएगा, छुट्टी दी जाएगी आपको। थ्री इयर्स के अंदर अगर जेटेट आयोजन नहीं होता है, जेटेट होता ही नहीं है क्योंकि कई सालों से हुआ ही नहीं है, तो फिर कोई बात नहीं, बिना जेटेट के भी आप काम करते रह जाएंगे। तो मैंने आपको ऑप्शन बताया सीटेट, क्योंकि ये TGT का पोस्ट हो गया ना, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर का पोस्ट हो गया सिक्स टू एट, तो इसमें सीटेट पेपर टू या फिर West Bengal paper TET paper two या फिर UP टेट पेपर टू या फिर छत्तीसगढ़ cg टेट पेपर टू या फिर बिहार टेट पेपर टू या फिर उड़ीसा टेट पेपर टू या फिर झारखंड टेट, तो इस तरीके से कोई भी चलेगा। अब इसमें अप्लाई कैसे करना है, क्वालिफिकेशन में तो वही है, ग्रेजुएशन होना चाहिए, बीएड होना चाहिए और टेट का मैंने आपको कंडीशन बता दिया। इसमें निबंधित डाक ही सिर्फ यूज़ करना होता है। यहाँ पर जो है ना निबंधित डाक मतलब आप गवर्नमेंट पोस्ट ऑफिस जाएंगे, वहाँ पे जो रजिस्टर्ड पोस्ट है उससे ही आपको भेजना होता है। फिफ्टीन जुलाई 2024 तक पहुंच जाना चाहिए। एड्रेस यहीं पर दिया हुआ है, <coughs> सॉरी, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, ये ये एड्रेस दिया हुआ है, यहाँ पर पहुंच जाना चाहिए। पिन वगैरह ठीक से डालना है, क्या क्या अटैच करना है वो भी देखेंगे। क्वालिफिकेशन एक बार फिर से देख लेते हैं, क्योंकि सिक्स टू एट है तो आपको पता है कि ट्रेन ग्रेजुएट टीचर है। सैलरी क्या ऑफर करेंगे वो भी देखते हैं। किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय से जिस विषय में आपको आवेदन करना है उसमें आ, उसमें जो है ना आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए न्यूनतम 50 परसेंट या एबव मार्क्स के साथ, स्नातक की अर्हता, यहाँ पर लिखा है ना स्नातक की अर्हता, मतलब ग्रेजुएट होना चाहिए 50 परसेंट या एबव मार्क्स के साथ। और अगर S C S T candidate रहेंगे वो झारखंड के या पी डब्ल्यू डी तो 45 परसेंट के साथ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ बी एड भी चाहिए रहेगा, ग्रेजुएशन के साथ में बी एड चाहिए रहेगा। और टेट का मैंने आपको बताया कि जे टेट, सी टेट या फिर कई सारे स्टेट का नाम बताया, उनमें से किसी एक का भी स्टेट है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी कितनी दे रहे हैं? सैलरी यहाँ काफ़ी कम है, लेकिन तीन साल के बाद फिर सैलरी फिफ्टी परसेंट बढ़ा देंगे, मतलब फिफ्टीन थाउजेंड एट फोर्टी, पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस रुपये प्रति माह देंगे। हिंदी मीडियम वाले अप्लाई कर सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी माध्यम से आपने पढ़ाई की है आप अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल जैसे ही हो जाएगा तो सात या आठ हज़ार रुपये सैलरी बढ़ जाएगी, मतलब आफ्टर थ्री इयर्स जो है ना बाईस हज़ार तेईस हज़ार रुपये सैलरी होगी। प्लस रेसिडेंस देते हैं, पहले मील्स फ्री होता था, भोजन फ्री होता था, अब क्या है पता नहीं। अब इसमें एज क्राइटेरिया है, क्योंकि जनरल में बाहर के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे तो जनरल में करेंगे तो उनके लिए थर्टी एट ईयर्स है, और S C S T candidate Jharkhand के होंगे तो उनको रिजर्वेशन मिलेगा। फोर्टी ईयर्स तक के candidate S C S T apply कर सकते हैं। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जो है कहीं के भी रहेंगे तो उनको दस साल की छूट मिलेगी। तो फोर्टी एट ईयर्स तक के पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म नीचे ही दिया होता है, ऑफिशियल वेबसाइट में आपको विजिट करा देती हूँ। क्या क्या चीज़ें अटैच करनी है इसके लिए एक बार पढ़ लें। झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय एक आवासीय विद्यालय, अतः चयनित अभ्यर्थी को विद्यालय में रहना अनिवार्य होगा। तो जब हॉलीडेज होते हैं तो आप घर जा सकते हैं, ऐसे नहीं जा सकते। हाँ, मतलब बीच में अर्जेंट है, लीव लेना है कुछ, तो वो जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो आ, समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत चलाए जाते हैं झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय और kasturba gandhi balika vidyalaya. एप्लीकेशन फॉर्म इसको फिल करना है, जितने फोटोकॉपीज है, पासिंग सर्टिफिकेट है, सेमेस्टर वाइज ईयर वाइज, वो सब आपको अटैच करना है और अटैच करके दिए गए एड्रेस पर रजिस्टर्ड पोस्ट से ही सिर्फ भेजना है। क्या क्या चीज़ें आपको अटैच करनी है ये यहाँ पर पॉइंट्स मेंशन किए हुए देखें, इसको ठीक से पढ़ें। पेज नंबर फाइव पे पॉइंट इलेवन को पढ़ना है। अपना पता लिखा हुआ भी दो लिफाफा डालना होता है, उसका जो आ, ये है ट्वेंटी थ्री बाई टेन सेंटीमीटर का एनवेलप होना चाहिए, उसमें अपना पता होना चाहिए और दो होने चाहिए, क्योंकि वो अगर आपको इनवाइट करते हैं तो उसी एनवेलप को यूज़ करते हैं। सो आप भी प्रमाणित जो भी फोटोकॉपीज आप अटैच करेंगे दसवीं से लेके अभी तक के सब photocopies semester wise year wise होने चाहिए, सिस्टमेटिक प्रॉपर अरेंज होना चाहिए टेन ऑनवर्ड्स, ऐसे ten twelve graduation post graduation या जो भी आपके पास बी एड टेट, और सब पे आपकी अपनी सिग्नेचर होनी चाहिए। इसके बाद और क्या क्या मांग रहे हैं, अगर कैटेगरी में आप अप्लाई कर रहे हैं एस सी एस टी वगैरह तो जो भी, तो वो चाहिए।
क्योंकि अगर आप कैटेगरी में अप्लाई करेंगे तो आवासीय प्रमाण पत्र लगेगा, तो वो चाहिए। आवासीय बाहर जिनको जनरल में अप्लाई करना है उनको आवासीय की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब करके भेजना है। ऑफिशियल वेबसाइट एक बार चलते विजिट कर लेते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको आना है एंड नोटिस में recruitment पे क्लिक करेंगे तो आपको एडवर्टीजमेंट मिल जाएगी। नोटिस में एडवर्टीजमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो जो सेकेंड नंबर पे है ना, ये है।